Hi guys, welcome or welcome back to my channel and if you're new, please consider subscribing before you exit this video. That being said, let's just dive right into it. आज मैं 2021 में आई हुई horror thriller movie The Devil Below को एक्सप्लेन करने जा रही हूँ। इसके IMDb rating 4.2 out of 10 है और ये मूवी आपको Amazon Prime Video पे देखने को मिल जाएगी। मूवी की शुरुआत होती है माइनिंग का सीन दिखाते हुए जो शुकम हिल कोल माइन में हो रहा होता है। हमको पॉल नाम का एक आदमी को दिखाया जाता है जो उस कंपनी का को फाउंडर होता है और वो अपने बेटे डेरिक से बात कर रहा होता है एक माइंड वर्कर के बारे में वहाँ से निकलते समय। तभी अचानक से कोई चीज़ डेरिक को ड्रैग करते हुए नीचे की तरफ़ लेके जाती है और पॉल जल्दी से भागता है अपने बेटे को बचाने के लिए कि उसके शोल्डर पे अचानक से एक स्टैब जैसा होता है जिसकी वजह से वो पैरालाइज हो जाता है। डेरिक का ड्रैग होना और चिल्लाते हुए घसीटते हुए जाना उसका आखिरी मेमोरी होता है अपने बेटे का। सालों बाद अरियान नाम के एक एक्सपीरियंस्ड एडवेंचरर को हायर करा जाता है एक साइंटिस्ट के ग्रुप को लीड करने के लिए, जिसमें डेरेन जो उनका लीडर है, शॉन, टेरी और जेमी एक कोल माइन और शुकम हिल के एरिया को सर्च करने जाएँगे। उनको सामान चाहिए होता है तो वो सारे एक दुकान पे रुकते हैं एक छोटे से टाउन में जो उनके रास्ते में पड़ता है। तब एरियन शुकम हिल के लोकेशन के बारे में पूछने लगती है, वहाँ क्या हुआ था उन सब के बारे में भी डिटेल लेने लगती है, क्योंकि तब तक वहाँ पे जितना सब था वो सब जल के खत्म हो गया था और अब देख के लगता है कि वो सारा अर्थ के सरफेस से ही गायब हो गया है। मगर दुकान का जो ओनर है वो बोलता है कि उसने कभी भी इसके बारे में नहीं सुना। तब भी आर्यन उससे पूछती रहती है और वो उनको उसको ढूँढने को बंद करने को बोलता है और वहाँ से चले जाने को भी। जब अरियान वहाँ से वापस बाहर आती है तो वहाँ पे एक और लोकल आदमी जो खड़ा होता है दुकान में, वो उसको बोलता है कि उनके पास एक प्रॉब्लम है। जब अरियान का ग्रुप वहाँ से चला जाता है और अपने सर्च कंटिन्यू करता है तो उसको एक और गाड़ी फॉलो करने लगती है उनको डराने के लिए। अचानक से वो गाड़ी बीच में ही सड़क के रुक जाती है क्योंकि वो एक स्पेसिफिक पॉइंट को क्रॉस करवाना चाहती है उस ग्रुप से। एक्सपीरियंस्ड एडवेंचरर होने के वजह से आर्यन जल्दी से समझ जाती है कि वो लोग शुकम हिल जाने का रास्ता छिपाने की कोशिश कर रहे हैं। आखिरकार वो लोग अपने डेस्टिनेशन पे पहुँचते हैं और शुकम हिल जाने वाला जो एक रास्ता है वो पतला सा डर्ट रोड होता है जिसको इलेक्ट्रीफाइड फेंस से ब्लॉक करा हुआ होता है। वो सब अपनी गाड़ी से उतरते हैं और वहाँ से स्नीक इन करना पड़ेगा उनको एक पेड़ पे चढ़ के। वहाँ पहुँचने के बाद उस एरिया को देखते हैं वो लोग और सैंपल लेने लगते हैं। रात को वो लोग रिवर के साइड में ही अपना बेस कैंप सेट करते हैं और अपने अपने थ्योरीज को देने लगते हैं समझाने के लिए कि शुकम हिल क्यों गायब हुआ होगा। डेरेन का मानना था कि वो एक एक्सपेरिमेंटल डिजास्टर होगा। शॉन सारे पॉसिबिलिटीज को लेके ओपन था। उसको लगता है कि वो जगह हेल में जाने का रास्ता होगी, जैसे साइबेरिया में हेल होल है जो उसको रशियंस ने बनाया होता है, वैसे हो सकता है इसको गवर्नमेंट ने ड्रिल करा हो। तब तक लोकल्स का एक ग्रुप जो होता है उनको मालूम चलता है कि इलेक्ट्रिक वायर जो है उसको बाहर से हटाया गया है और वो लोग सारी चीज को इंस्पेक्ट करने के लिए जाते हैं। जब उनमें से एक किसी मिस्टीरियस क्रीचर के वजह से मारा जाता है रास्ते में। अब जब वो लोग इलेक्ट्रिक फेंस को ठीक कर रहे होते हैं तब वहाँ पॉल आता है और बोलता है कि उनको कुछ भी करके उन साइंटिस्ट के जो ग्रुप है उनको वहाँ से हटाना होगा।
वापस कैंप पे डेरन एरियान को उनको ज्वाइन करने को बोलता है माइनिंग एरिया में और वहाँ पे वो अपने टीम को इंट्रोड्यूस करना स्टार्ट करता है। मालूम चलता है कि टेरी और शॉन जियोलॉजी में एक्सपर्ट हैं उसके तरह और जेमी जो है वो सेफ गार्ड है। वो ये भी बोलता है कि उनको इस ट्रिप का सिर्फ़ यही पर्पस है कि एक रेयर मिनरल है एंथ्रेसाइट करके उसको ढूंढना और मालूम करना कि उस डिजास्टर का क्यों हुआ होगा शुकम हिल में, जिससे कि आगे वैसा कोई भी डिजास्टर ना हो। अगले दिन वो लोग वुड्स में वॉक करते हुए जाते हैं अपने सर्च को शुरू करने के लिए और जैसे ही वो लोग सैंपल लेने वाले होते हैं कि वहीं पे कल वाली जो गाड़ी थी वो आती है और आसपास घूमने लगती है। उनको छिपना पड़ता है एक रॉक के पीछे, जिसके बाद वो लोग अपना रास्ता बनाते हैं शुकम हिल में और वहाँ के टाउन में वो लोग ऐसे ही घूमते हैं और वो लोग एक रैंडम घर के अंदर जाते हैं। उनको लगता है कि जो गैस है शुकम में वो एक वजह हो सकती है वहाँ के जो इनहेबिटेंट्स हैं उनके गायब होने की। एरियान दरवाज़ा खोलती है और हमको पूरा खाली पड़ा हुआ माइनिंग एरिया दिखाई देता है। वो सारे बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं कि उन्होंने आखिरकार वो जगह ढूंढ ली है जिसके लिए वो लोग आए थे। अब उनको एक बड़ा सा होल मिलता है ज़मीन में जो इलेक्ट्रिफाइड ग्रेड से बंद हुआ हुआ होता है और वो लोग उसका एक पार्ट तोड़ देते हैं और अपने इक्विपमेंट को निकाल के एंथ्रेसाइट के लिए चेक करते हैं। शॉन इक्विपमेंट को नीचे करता है और टेरी डाटा कलेक्ट करने जाता है। थोड़ी देर बाद वो सारे काफ़ी खुश होते हैं क्योंकि उन्होंने उस होल में अंदर प्योर एंथ्रेसाइट ढूंढ लिया था। मगर टेरी को कुछ एबनॉर्मल मिलता है जब वो स्कैनर द्वारा भेजे हुए आवाजों को सुनता है। वो बिना सोचे रस्सी पे पैर रख देता है और अचानक से घसीटता हुआ जाता है किसी मिस्टीरियस फोर्स की वजह से उस होल के अंदर और इससे बल्कि काफ़ी ज़्यादा बाकी सारे लोग पैनिक हो जाते हैं। ये देख के एरियन और जेमी तुरंत होल के नीचे जाते हैं टेरी को ढूँढने के लिए। थोड़ी ही देर में डेल, जो एक लोकल है, वो वहाँ चाकू और गन लेकर आता है। जब उसको मालूम चलता है कि उन्होंने ग्रेट को खोल दिया है तो वो काफ़ी ज़्यादा गुस्सा होता है। डेरन उसको डेस्परेटली मदद के लिए बोलने की कोशिश कर रहा होता है, तब भी डेल रस्सी को काट देता है। उस वजह से शॉन उसको बेहोश करता है, जिससे कि एरियन और जेमी को वो बचा सके। तब तक नीचे होल में जेमी टेरी को ढूँढने के लिए डिटर्मिन्ड होता है, मगर एरियन उसको कन्विंस करती है कि उनको वापस जाना चाहिए, क्योंकि वहाँ के जो गैस लेवल्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा हाई हैं। वो गैस उनको टेरी को ढूँढने से पहले ही मार देगी। थोड़ी देर में वो लोग बाहर आ जाते हैं और बचे हुए अब डिसाइड करते हैं कि वो लोग डेल की गाड़ी लेके जाएँगे मदद मांगने के लिए। वहाँ से जाते समय डेरन ड्राइव कर रहा होता है और किसी चीज़ से हिट कर देता है गाड़ी को, क्योंकि वो उस पूरे चीज़ से काफ़ी ज़्यादा सदमे में होता है। अब उनके पास और कोई चॉइस नहीं होता है तो वो लोग सारे गाड़ी से निकल के वुड्स के बाहर जाने लगते हैं। इसके पहले कि अंधेरा होने लग जाए। अब जब डेल वापस होश में आता है तो वो ग्रेट के पास होता है, मगर जैसे ही वो बाकी लोकल्स को बताता है कि क्या हुआ है कि उसको कोई क्रीचर जैसा मार डालता है। अब रात हो गया होता है और एरियन बाकी सबको वुड्स के थ्रू लेके जा रही होती है। उनको कुछ अजीब सा सुनाई देता है। एरियन नाइट विजन ग्लासेस को यूज़ करती है आसपास देखने के लिए कि उन पे वो क्रीचर्स आ जाते हैं और वो लोग पैनिक होके इधर उधर भागने लगते हैं, मगर जो शॉन है उसको वो क्रीचर अटैक करके ले जाता है। इस पॉइंट पे शेल्बी एक लोकल वुमेन ट्रक ड्राइव करते हुए वहाँ आती है और उनको सबको बचा लेती है। अब बस ग्रुप में एरियन, डेरिन और जेमी ही बचे हुए होते हैं। शेल्बी उन लोगों को एक सेफ हाउस में लेके जाती है जहाँ बाकी सारे बहुत ही ज्यादा गुस्से में लोकल्स उन्हें मिलते हैं क्योंकि उन्होंने उन क्रीचर्स को बाहर आने दिया था। यहाँ वो लोग पॉल से भी मिलते हैं जो अब उस मिसिंग कंपनी का को फाउंडर नहीं था, बल्कि अब वो क्रीचर्स को वहाँ बंद रखने का मदद करता था और प्रोटेक्ट करता था लोगों को। डेरेन बोलता है कि वो लोग वहाँ सिर्फ एक अकेडमिक रीजन की वजह से आए हैं और उनका शुकम हिल आने का रीजन वो समझाता है। एरियन पॉल से क्या हुआ है टाउन में उसके बारे में वो एक्चुअल में सवाल करती है और वो बोलता है कि ये जगह पर्गेटरी के तरह से है जहाँ लोग आते हैं अपने सारे बुरे काम को कन्फ्रंट करने के लिए। शेल्बी को एक और लोकल का कॉल आता है जो बोलता है कि बहुत सारे क्रीचर्स हैं बाहर, उन सबको ब्रीच का वापस से ढूंढ के सील करना पड़ेगा और एरियन बोलती है कि वो उनको रास्ता दिखाएगी। डेरेन और जेमी भी उसके साथ जाते हैं जिससे कि वो लोग शॉन और टेरी को ढूंढ सके जितना जल्दी हो सके। घर के बाहर आते ही उनको बहुत सारे क्रीचर्स मिलते हैं तो उनको दूसरे सेफ हाउस में जो ऊपर भाग के जाना पड़ता है वहाँ वो किसी तरह जाने की कोशिश करते हैं। एलरॉय जो एक और लोकल आदमी है वो अपने आप को सेक्रीफाइस कर देता है जिससे बाकी सारे लोग को और टाइम मिल सके उन क्रीचर से दूर जाने का। आखिर वो लोग सेफ हाउस तक पहुंच तो जाते हैं और थोड़ी देर वहीं रुकते हैं। उनको एकदम चुप रहना होगा क्योंकि वो जो क्रीचर्स हैं वो नॉइज से अट्रैक्ट होते हैं, मगर एक क्रीचर घर के अराउंड ही होता है और वो बाकी सबको बुलाने लगता है। सब एक क्रीचर को घर के अंदर जो आ जाता है उसको किसी तरह से उसका ध्यान भटका के वहाँ से भाग तो पाते हैं एक अंडरग्राउंड टनल के थ्रू। रास्ते में शेल्बी अलग हो जाती है जिससे कि वो क्रीचर को डिस्ट्रैक्ट करने का सोचती है जब एरियन, डेरेन और जेमी टनल के एंड तक जा सके और फेंस तोड़ के एस्केप कर सके। मगर जब कुछ क्रीचर्स उन तक आने वाले होते हैं तब जेमी रुक जाता है और ग्रेनेड से उनको मारने की कोशिश करता है। उनमें से एक उसको अटैक कर देता है और ग्रेनेड उसके हाथ से गिर जाता है, जिसके बाद वो ग्रेनेड एक्सप्लोड कर जाता है और वो मारा जाता है। एरियन और डेरेन अब टनल के थ्रू आगे बढ़ते हैं और डेरेन थकान और ट्रॉमा की वजह से रुकता है। वो रिग्रेट करता है कि उसने अपने टीम को वहां लेकर आया, जिसके बाद वो कन्फेस करता है कि उसको मिसिंग कंपनी को ढूंढने के लिए अलग से बहुत सारे पैसे मिले थे और एंथ्रासाइट को ढूंढने के लिए भी। जब डेरेन रिग्रेट कर रहा होता है तब एरियन उसको एनकरेज करती है अपने पास्ट के एक एक्सपीरियंस को बता के। एक बार उसको हायर करा गया था एक आदमी को हिमालय में लेके जाने के लिए, मगर उसने खुद को बचाने के लिए उस आदमी को मार डाला था। उसको जब लग रहा होता है कि डेरेन सारे होप लूज कर चुका है तो वो उसको वहीं रुकने को कहती है क्योंकि वो लोकल से मदद मांगने वाली जाने के लिए तैयार हो जाती है और प्रॉमिस करती है कि वो उसको लेने वापस आएगी। लोकल्स को जो पॉल लीड कर रहा होता है वो लोग क्रीचर्स को गेट पे अट्रैक्ट करके गोली मार रहे होते हैं। जब एरियन सरफेस पे पहुंचती है तो वो गोली की आवाज फॉलो करने लगती है हेल्प मांगने के लिए। अचानक उसको पैरालाइज करने वाला जहर दे के क्रीचर पकड़ लेता है। जब उसको होश आता है तो वो अपने आप को राफ्ट के ऊपर शेल्बी के बॉडी के साथ अपने आप को पाती है और वो वेपन ढूंढने की कोशिश करती है, मगर दोबारा एक क्रीचर उसको पैरालाइज कर देता है जो राफ्ट को खींच रहा होता है। एरियन को जब दोबारा होश आता है तो वो इस बार डेरेन और शॉन के साथ होती है। जब डेरेन उसको ग्रेनेड देने की कोशिश करता है, तब शॉन बोलता है कि वो जो क्रीचर्स हैं, वो ऑल्टरनेटिव स्पीशीज हैं, जो एंट और बीस की तरह ब्रीड और कॉलोनाइज करते हैं। इसके पहले शॉन अपनी बात को खत्म कर सके, दो क्रीचर्स उसको पकड़ के ले जाते हैं क्वीन क्रीचर को फ़ीड कराने के लिए। आगे एरियन किसी तरह से ग्रेनेड पकड़ लेती है। क्वीन के पास उसको जब लेके जाना होता है उसके पहले, जैसे ही वो उसको सोलो करने वाली होती है कि डेरेन अपने अलार्म को ऑन कर देता है, जिससे बाकी दोनों का ध्यान भटक जाता है और तभी एरियन मौके का फ़ायदा उठा के क्वीन को ग्रेनेड दे देती है और उसको मार डालती है, जिसके बाद वो जल्दी से डेरेन को पकड़ के वहाँ से भागने लगती है और क्रीचर्स उनके पीछे होते हैं। अंत में उसको रस्सी मिलती है जो बाहर लेके उनको जाएगी और एरियन जल्दी से ऊपर की तरफ़ चढ़ने लगती है और डेरेन अपने सारे गियर्स को लगाकर उसको फॉलो करने लगता है, मगर क्रीचर उस तक पहुँच जाता है और रोप को चढ़ने लगता है। एरियन डेरेन को चाकू देती है उसको मारने के लिए, मगर वो क्रीचर दोबारा उसको जहर से स्टैब कर देता है। आखिर में वो रस्सी को काट के खुद को मार डालना का डिसाइड करता है, जिससे एरियन वहाँ से बच सके। जैसे ही एरियन सरफेस पे आती है, तभी पॉल वहाँ आके उसको बचा लेता है। इसके पहले कि वो क्रीचर सरफेस तक पहुँच सके। लोकल्स फाइनली फ्लेम थ्रोअर और गन्स के इस्तेमाल करके सारे क्रीचर्स को वहाँ कंटेन कर पाते हैं और अब एरियन ओनली सर्वाइवर होती है पाँच के टीम में। पॉल उसको लेके जाता है उसकी गाड़ी तक, जहाँ वो सारे रुके थे मूवी की शुरुआत में। यहाँ वो उसको अपने बेटे डेरेक के मौत के बारे में भी बताता है और अब वो यही कर सकता है कि उनको वहाँ किसी तरह से कंटेन करके रोक सके। और वो ये भी बोलता है कि वो किसी और को इस जगह के बारे में नहीं बताता है क्योंकि किसी को विश्वास नहीं होगा उसकी बात पे। इसके बाद वो उसको वहीं पे रुकने के उनकी मदद करने के लिए भी बोलता है। वो थोड़ा सा हिचकिचा के डिसाइड करती है कि वो वहीं रुकेगी उनकी मदद करने के लिए, उनसे लड़ाई करने में, और मूवी खत्म हो जाती है। अगर आपको इस मूवी की एक्सप्लेनेशन पसंद आई हो then do like the video, subscribe to my channel, don't forget to follow me on Instagram. आपको उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे मिल जाएगा। And thanks for watching, bye.